क्लास एवंग, आज अप लोग केंदी पाट में चप्टर 11 परहाने जा रहे हैं। इस पाट का नाम है छीक। छीक के एक अंदविश्वास, प्राधारित कहानी है। लोगों को अंधिविश्वास के चकर मिने परना चाहिए, जादा अंधिविश्वास नहीं करना चाहिए, उसी प्राधाय जे कहाने जाप्लो को चप्टर में हाँ, एक समय की बात है, बहरन पुनामा गाव में जो मनोहा नाम ता एक बैक्ती रहता था, उसकी आयू लगभग स पत्तर वर्ष की थी, लेकिन था एक दम स्वस्थ, शिक तक कभी नहीं आती थी, उसकी दूए बेटे और बहुए थे, बेटे का माते खाते थे, घर में मनोहर का राज चलता था, उसकी मर्जी की बिने पत्ता नहीं लेकिन यह बात मनोहर की बहु को बहुत ही बुरी लगती भी थी, वह चाती थी कि हमारा घर में इराज चले और इस बात पर मनोहर की बटेश वह लरती जगरती थी, तो यह बात मनोहर की बहुत है बाते सुन ली, उसे तो गुसा यह परतु उसने किसी सो कुछ कहा नहीं, लेकिन मन में सोचा कि अब तो मैं बुरा होई गया हूँ, जिन्दी की थोरी बाकी, थोरी सी तो बाकी होगी, बच्चों से ब्यकार क्यों जगरा करो, कास आदमी को पता चल जाया करता है कि उसे कितने दीन और जीना है और तो कितना अच्छा होता, तो उसके मन में विचारा है कि पंड़ी जी है, बहुत बड़े ग्यानी है, क्यों कितने बाकी है, यह सुस्ता हुआ पंड़ी जी के घर गया, पंड़ी जी को परनाम करके और अपने आने का कारन बताया, लेकिन पंड़ी जी बोले कि देखो, तुम्हें इसा परसानी के चकर मनहें पढ़ना चाहिए, जो तुम्हारा उम्र बाकी है, अन्जान में इडा कर म मिरे अधने तुम्हें है कि मेरी आयु कितनी है, पंड़ी जी न आयुन बता कि बोला कि देखो कि इसा упर दाओकिं ना बजऑ दॉसरा श्रुक में बजः जाओके लेकिन तिसरा श्रुक्षिक हाएगा तो जो situación महारा बात को मन में मिली है मनोहर, वो चुक को बचाने को उसे एक शिक आया, तो दुसरा शिक को बचाने का कौसिस किया, दुसरा बर में वह नहाने किया, तो फिर तुरन शिक आया, तो भी लेकिन अब तिस्रे शिक को में आने, नहीं दूगा, कितना भी कुछ हो जाए, लेकिन किसी काम से उसकी बहुत बाजार भिषती है मनोहर को, म सब्सक्राइम करना चाहिए अब इस पार्ट का आप लोग कोशनल सब बनाएं लिख दिया है इसे आप लोग याद करेंगों कि देखे तुश्री में कि यो लाना बंद कर देंगे कि तुम्हों गया है